इस महीने एशिया कप 2023 खेला जाना है। 30 अगस्त से एशिया कप का पहला मुकाबला खेला जाना है। पाकिस्तान और नेपाल के बीच एशिया कप का पहला मुकाबला खेला जाएगा। team india अपना पहला मुकाबला 2 सितंबर को पाकिस्तान के खिलाफ खेलेगी। एशिया कप से पहले टीम के सभी खिलाड़ियों को कैंप में जुड़ना है और अपनी फिटनेस साबित करनी है। अभी हाल ही में दिग्गज विराट कोहली ने yo yo test पास करने के बाद उसकी फोटो शेयर की थी, जिसमें उसका स्कोर 17.2 था। वहीं अब खबर आ रही है कि team india के कप्तान और उपकप्तान ने भी यो यो टेस्ट पास कर लिया है। रोहित हार्दिक ने किया yo yo test clear. Asia cup 2023 के लिए team india ने तैयारियां शुरू कर दी है। एशिया कप के कैंप के लिए team india को एकत्रित होना है। टीम के सभी खिलाड़ियों को एशिया कप के लिए अपनी फिटनेस भी साबित करनी है। team india के दिग्गज विराट कोहली ने पहले ही यो यो टेस्ट पास कर लिया है। अब खबरें आ रही हैं कि एशिया कप के लिए team india के कप्तान रोहित शर्मा और हार्दिक पांड्या ने भी यो यो टेस्ट पास कर लिया है। हालांकि कितने नंबर से दोनों ने ये टेस्ट पास किया है, इसकी आधिकारिक जानकारी अभी सामने नहीं आई है, लेकिन सूत्रों का कहना है कि रोहित शर्मा ने इस टेस्ट को 17 नंबर से पास किया है। एशिया कप 2023 का कारवां 30 अगस्त से शुरू होगा। team india का पहला मुकाबला 2 सितंबर को खेला जाना है। team india के लिए मुख्य कोच राहुल द्रविड़ ने एशिया कप से पहले टीम के लिए एक हफ्ते का ट्रेनिंग कैंप आयोजन करने के लिए कहा है, जहां टीम के सभी खिलाड़ी एकजुट होकर बड़े टूर्नामेंट के लिए तैयारियां करेंगे। लेटेस्ट स्पोर्ट्स न्यूज अपडेट पाने के लिए वीडियो को लाइक करें और चैनल में नए हैं तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।